हेलो दोस्तों, राहुल वैद्य और DishaParmar का गाना Madhanya रिलीज हो चुका है। चार घंटे हो चुके हैं, पंद्रह लाख व्यूज आ चुके हैं। आप इसे कई रिव्यूज भी देख चुके होंगे, लेकिन कुछ ऐसी बातें I am sure जब तक किसी ने नहीं की होंगी। दिशा और राहुल की इंटेलिजेंस, उनकी दूरदृष्टि, वो उन्होंने क्या सोच करके इस गाने को किया है और अपनी शादी में क्या करने वाले हैं, ऐसी कुछ एक्सक्लूसिव बातें मैं आप तक पहुंचाऊंगी इस वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। मैं हूं आपके होस्ट और दोस्त सरिता। तो Rahul Vaidya और DishaParmar का गाना Madhanya यानी विदाई गीत बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। आने वाले दिनों में ये मैरिज एंथम बनने वाला है। आप सभी जानते हैं जब लड़की की एंट्री होती है तो कुछ पर्टिकुलर गीत हैं जो गाए जाते हैं और अब से इस गीत का शुमार उस गाने में होगा। असीस कौर की आवाज़ ने बहुत सुमधुर एक वो किया है, मगर उसके साथ राहुल वैद्य के आवाज़ का भी तड़का है। तो गाना सिर्फ लड़की की एंट्री या विदाई का गीत ना रह करके एक शादी का गाना बन जाता है और शादियों में बजेगा। अब मैं बात करती हूँ उस स्पेशल मुद्दे की। इस गाने में दिशा ने पिंक कलर का लहंगा पहना है, राहुल ने भी अकॉर्डिंगली कलर कोऑर्डिनेट करके पहना हुआ है ड्रेस, क्रीम एंड पिंक। अब मैं आपको बताऊं, दुल्हन का प्योर कलर लाल होता है और दूल्हा उसको अगर कॉम्प्लीमेंट करता है तो एक सबसे rich white and you know golden या वाइट एंड रेड उसे कॉम्प्लीमेंट करने के लिए रेड का कुछ टिंट देते हैं यूजुअली सब्यसाची या बाकी जो डिजाइनर्स होते हैं। अब इन्होंने पिंक क्यों पहना? ये रियल लाइफ कपल है, इनकी शादी जितनी जल्दी हो सकेगी होगी, क्योंकि अभी फ़िलहाल लॉकडाउन चल रहा है और एक ये ग्रैंड वेडिंग करने वाले हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इनके बहुत जाने पहचाने वाले फेमस लोग हैं और शादी को बहुत ही, राहुल वैद्य को भी बहुत शौक है, उनकी मम्मी को बहुत शौक है, तो ग्रैंड वेडिंग करनी जिसके लिए उन्हें भी इंतज़ार करना होगा क्योंकि मुंबई में कोरोना चल रहा है। तो इसलिए ये शादी जो बिग बॉस से निकलते ही हो जानी थी वो शायद थोड़े दिनों के लिए होल्ड पे चली गई है। अब जब वो रियल लाइफ के कपल हैं, अभी शादी करने वाले हैं और शादी का एक गाना भी कर रहे हैं, तो डेफिनेटली उसमें थोड़ा सा फ़र्क होना चाहिए। रियल शादी के लिए लाल रंग जो है वो बचा के रखा है दिशा ने अपनी शादी पहनने के लिए, इसलिए यहाँ पे उन्होंने जोड़ा पिंक पहना है। और यही नहीं, आ, साथ ही साथ जो राहुल ने उनको कॉम्प्लीमेंट करते हुए ड्रेस पहने। अब इसमें काफ़ी लोगों ने ये कहा, कुछ लोगों ने कमेंट किया है कि DishaParmar जो हैं उनकी एक्टिंग सही नहीं है, वो नेचुरल नहीं लग रही, राहुल लग रहे हैं। तो इसमें कहीं ना कहीं दिशा बहुत नेचुरल, एक गर्ल नेक्स्ट डोर जब शादी होती है तो लड़की के एक्सप्रेशंस कैसे होते हैं और वो ससुराल में जाकर के कैसे बिहेव करती है, उसके पेरेंट्स के सामने उसके एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, रियल एक्सप्रेशंस, दिशा ने एग्जैक्टली वही किया है। दिशा बहुत क्यूट है, मतलब रियली, मतलब आ, मैं उनको एक्ट्रेस से ज़्यादा you know एक ब्राइड लग रही हैं, वो बहुत कॉम्प्लीमेंट कर रही हैं। और Rahul Vaidya और दिशा दोनों थोड़े कॉन्शियस हैं इसमें, चूंकि वो रियल लाइफ कपल हैं और इसमें भी उनकी शादी हो रही है, उनकी रियल लाइफ शादी होनी बाकी है, तो वो सारे भाव जो है उन दोनों के चेहरे पे देखे जा सकते हैं। लेकिन आ, गाना बहुत ज़्यादा कानों में सुनने में खूबसूरत लगता है। और इसी गाने पर अब जब राहुल और दिशा की शादी होगी तो दिशा की एंट्री होगी, इस गाने पर वो लोग डांस भी करेंगे और ये गाना जो है बार बार बजेगा आने वाली सभी शादियों में, इंक्लूडिंग राहुल और दिशा की शादी। मगर मुझे इंतज़ार है राहुल के दूसरे गाने का जो टी सीरीज़ के साथ आ रहा है, आने वाले दिनों में आने वाला है। और मुझे चाहिए राहुल का सोलो। असीस कौर इस गाने में, ये असीस कौर का गाना है, राहुल ने उनको अकम्पनी किया है, राहुल इसमें फीचर कर, राहुल और दिशा एक्टिंग कर रहे हैं। मगर जो गाना डोमिनेट राहुल करेंगे, क्योंकि राहुल की आवाज़ के जलवे हम सब सुनते आ रहे हैं काफ़ी सालों से, और उनका गाना आएगा तो मज़ा आएगा। ये दोनों ऑलरेडी 2019 में एक गाने में साथ, 2018 में शायद दिशा और राहुल साथ आ चुके थे, ये उनका दूसरा गाना है। और उनकी केमिस्ट्री बहुत ज़्यादा केमिस्ट्री टाइप नहीं दिख रही हो तो भी बहुत रियल लग रही है, बहुत क्यूट लग रहे हैं और बहुत ही क्यूट गाना है, मतलब विजुअली ब्यूटीफुल है, आपको देखने का मन करता है। जयपुर के पैलेस में शूट किया गया है तो काफ़ी खूबसूरत है और आने वाले दिनों में ये गाना जो है सब जगह बजने वाला है। भाई मेरे घर में भी कुछ शादियां होने वाली हैं तो मेरे यहाँ भी बजेंगे, क्योंकि अब तक जो है दुल्हन की एंट्री के गाने फिक्स थे, दो चार ही थे, अब एक और गाने की एंट्री हो गई। मधानियाँ बहुत फेमस टाइप फेमस गाने हैं जो विदाई के लिए गाए जाते हैं पंजाब में, शायद मैं सही कह रही हूँ, मेरे पंजाबी दोस्त अगर आप लोग सही करिएगा, मधानिया का मतलब शायद विदाई गीत होता है, आप लोग मुझे ज़रूर बताइए, मैंने तो गेस किया, गूगल पे नहीं गई, तो आप लोग मुझे बताइए। और बाकी ये वीडियो कैसा लगा, चार घंटे बाद बनाया है मैंने, तो फिर वर्थ लगा देखने के या नहीं, ज़रूर बताइएगा। और राहुल और दिशा को बहुत सारे कॉन्ग्रेचुलेशंस। राहुल और दिशा, हम इंतज़ार कर रहे हैं रियल वाले वीडियो का।